लाल सागर यानि पानी की वो सक्री सी पट्टी जो अफ्रीका और एशिया महाद्यूपो के बीच मौजूद है लाल सागर मिस्र सूडान और इरीट्रिया के तटो को साओधी अरब और यमन के तटो से अलग करता है इसके पूर्वी तट पर साओधी अरब और यमन देश हैं जबकि पस्चमी तट पर मिस्र सूडान इरीट्रिया और जिबूती है लाल सागर जो कल तक घंदा पानी के लिए समंदर का सबसे सुरक्षित और महतुकून रास्ता हुआ करता था वो अब हूती वी द्रोहियों के हमलों से तहशत की सुनामी जेल रहा है इसराइल और हमास की जंग के शुरू होने के बाद से ही यमन के हूती वी द्रोही ना सिर्फ इसराइली व्यापारिक जहाजों को लाल सागर में निशाना बना रहे हैं बलकि इस्राइल को सपोर्ट करने वाले पश्चमी देशों के जहाजों पर भी मिसाइल और ड्रोन हमले लगातार कर रहे हैं। हालात यह हो चुके हैं कि अमेरिका और ब्रितेन की सेनाइ मिलकर भी लाल सागर में भूती विद्रोहियों को रोप पाने में नाकाम साबित हुई हैं। अक्टूबर दो हजार तेईस से अब तक हूती विद्रोही कम से कम सौ बार लाल सागर में जहाजों पर हमले कर चुके हैं। पूती विद्रोही के हमलों से बचने के लिए ही सेक्डो कमर्शल जहाज दक्षिन अफरीका के आसपास जाने के अपने रास्ते को बदल रहे हैं। हूती विद्रोही के निशाने पर कारोबारी जहाज हैं और ज्यादतर हमले लाल सागर में किये हैं जिसमें शिपिंग कमपनियों की नींद उड़ गई है। बड़ा खत्रा सामने आया है। लाल सागर में समुद्र के भीतर हूती विद्रोहीयों ने फिदाईन हमलावरों की एक अलग ही दुनिया बना रखी है। खतरनाक UUV यानि Unmanned Undersea Vehicles हैं जो पानी के भीतर बड़ी खामोशी से किसी भी कमर्शल जहाज के करीब पहुचकर धमाका कर सकते हैं। ऐसे में हूती की ताकत आस्मानी ड्रोन और समुद्र के भीतर मानव रहित पंडुब्यों की वज़ा से काफी बढ़ गई है। पानी के भीतर UUV की वज़ा से अब एक बड़ा खत्रा लाल सागर में कमर्शल जहाजों पर मन्रा रहा है और लाल सागर में संघर्ष के तेज होने की आशंका काफी गहरा गई है। अब आपको बताते हैं कि हूती की इन UUV यानि Unmanned Undersea Vehicles यानि मानव रहित पंडुब्य की ताकत और शमता क्या है। हूती के ये समुद्र के भीतर चलने वाले ड्रोन्स भले ही किसी पंडुब्य की तरह धातक नहीं है। लेकिन ये समुद्र के भीतर और जमीन के ऊपर भयानक नुकसान करने में सक्षम है। लाल सागर के भीतर कोईलिशन फोर्सिस के सामने सबसे बड़ी चुनौती ये हो गई है कि इस तरह के ड्रोन्स के अचानक हमलों से बचा कैसे जाए। एक बार फिर से पस्चिमी देशों को अपनी नेवी की सुरक्षात्मक रन्नीती और तक्नीकी का फिर से गहराई से निरिक्षन और मन्थन करना होगा। क्योंकि हूती के अंडर सी अन्मैंड वीकल्स लाल सागर के भीतर दूर तक मार करने में सक्षम है। इन्हें अटैक करने के लिए किसी इनसान या ड्राइवर या फोर्स की ज़रूरत नहीं। हाला कि हूती के इन अंडर सी वीकल्स की शमता पर कोई रिपोर्ट नहीं आई है। लेकिन ये मिलिटरी सब्मरीन्स की ही तरहा पानी में बड़ा हमला करने की ताकत रखते हैं। ये यू-यू-वी अपने साथ में माइन्स, बम, टॉर्पीडो और विस्फोटक ले जा सकते हैं, जो कि किसी भी जहाज को बड़ा नुकसान पहुचा सकते हैं। ऐसे में समुद्र के भीतर से निकली इस नई चुनौती और खत्रे से निपटने के लिए दुनिया भर की नेवी सेनाव को जंग लड़ने के तरीके में भारी बदलाव करने होंगे। क्योंकि इन UUV को टार्गेट पर पहुचने से पहले डेटेक्ट करना और नश्ट करना बड़ी चुनौती होगी। सोनार सिस्टम और अंडर सी सर्विलेंस सिस्टम से भी इनको ट्रैक करना आसान नहीं है। ये दबे पाउं हमला करेंगे, नश्ट भी हो गए तो हूती का कोई नुकसान नहीं। नश्ट होने के पहले किसी बड़े कमर्शल जहाज को एक बड़ा घाव दे देंगे। लाल सागर दुनिया भर के सबसे महतुकून समुद्री रास्तों में से एक है। स्वेज नहर भूमद्य सागर को लाल सागर से जोडती है। स्वेज नहर से ही हर साल 17,000 जहाज गुजरते हैं। 12 फीस दी सालाना वैश्विक कारोबार लाल सागर से ही होता है। लाल सागर से 10 खरब डॉलर के सामान का आयात निर्यात होता है। अकेले भारत का स्वेज नहर और लाल सागर के रास्ते करीब 200 अरब डॉलर का कारोबार होता है। लेकिन लाल सागर में समुद्र के भीतर से निकलते इस नए खत्रे से ग्लोबल सप्लाई चेन बाधित हो सकती है। जिस वज़ा से क्रूड ओयल और दूसरे जरूरी उत्पादों के दाम बढ़ सकते हैं। और फिर नतीज दन महंगाई भी बढ़ेगी। वैश्वी कर्थ ववस्ता पर असर भी पड़ेगा क्योंकि लाल सागर में जहाजों के लंबा रास्ता लेने की वज़ा से हर जहाज को दस दिन अधिक सफर करना पड़ेगा। इससे कंपनियों पर आर्थिक बोज बढ़ेगा। बड़ी बात ये है कि अधिकतर बीमा कंपनियों ने लाल सागर से गुजरने वाले जहाजों को बीमा देने से मना कर दिया है। अब चलते चलते आपको फिर बता दे कि हूती विद्रोही दरसल यमन के अलब संक्यत शिया जैदी समुदाय का एक गुरूप है। साल 1990 में ततकालीन राशुपती अली अब्दुल्ला साले के रश्टाचार के खिलाफ लडाई के लिए हूती गुरूप का गठन किया गया था। कहा जाता है कि हूती विद्रोहीों को इरान का समर्थन हासिल है। हूती विद्रोही अमेरिका और इस्राइल को अपना दुश्मन मानते हैं। झाता का झाता हैं। झाता हैं। गुकझ! झाल झाल